Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो डेफिनेटली मेरे दोस्त चैनल आप सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए आज बात करेंगे कुछ Mutual Funds की जिन्होंने कुछ अच्छा रिटर्न दिया है और कुछ Mutual Funds ने अपने सिमिलर दूसरी कैटेगरी से कम रिटर्न दिया है। तो अब वहां पर आपको विचार करने की जरूरत है कि ऐसा क्या है आपके पास कि सिमिलर कैटेगरी के दूसरे Mutual Funds, दूसरी एसेट मैनेजमेंट कंपनियां अच्छा रिटर्न दे रही हैं, पर जो आपके पास है वो रिटर्न कहीं ना कहीं अच्छा प्रोवाइड करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो इस सब्जेक्ट पे आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा कि मेरे दोस्त क्या करना है। चलिए वन बाय वन करके कुछ Mutual Funds की चर्चा और कुछ Mutual Fund का अनफोल्ड बहुत फास्ट ट्रैक मोड पे करने की मैं चेष्टा करूंगा। मेरे दोस्त पहला जो मैंने Mutual Fund आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है motilal Oswal mid cap mutual fund direct plan growth. मैं हमेशा आपसे कहता हूं मेरे दोस्त आप हमेशा डायरेक्ट प्लान को सेलेक्ट करें। अब ये डायरेक्ट प्लान और रेगुलर प्लान में डिफरेंस किस तरीके से आपको समझ में आएगा। जो भी आपका Mutual Fund है तो मेरे दोस्त उसके आगे देखिएगा, अगर डायरेक्ट प्लान है तो उसके आगे डायरेक्ट प्लान स्पेसिफिक तौर पे मेंशन किया जाएगा, अगर वो रेगुलर प्लान है तो वो स्पेसिफिक तौर पे रेगुलर प्लान मेंशन किया जाएगा। कोशिश करें कि आप, आ, कोशिश करें कि आप डायरेक्ट प्लान के Mutual Fund को सेलेक्ट किया करो, क्योंकि जब आप रेगुलर प्लान के थ्रू लेकर के आता हो, लेकर के आते हो तो होता क्या है, जिस बंदे से यानी कि जिस Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर से आप फंड उठा करके लाते हो कहीं ना कहीं उसका एक बहुत मोटा कमीशन उस फंड पे होता है। तो इस वजह से कोशिश कीजिए कि डायरेक्ट प्लान खरीदें। अब यार होता क्या है कि कई बार इन्वेस्टर ये सोचता है कि यार डायरेक्ट प्लान यार कैसे खरीदें, कैसे जानकारी मिलेगी। मेरे दोस्त मल्टीबैगर Mutual Funds के नाम से एक प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, एटलीस्ट उस प्लेलिस्ट को आप गो थ्रू गो थ्रू कर जाओ। एक बार में समझ में नहीं आ रहा, दूसरी बार गो थ्रू कर जाओ, यकीन मानना मेरे दोस्त उसके बाद खुद आप निकाल के ला पाओगे कि आपके लिए बेस्ट क्या है। सारे साथ ही साथ मेरे दोस्त एक चीज और कहना चाहूंगा कि किसी भी Mutual Fund चाहे कितना भी गिरा हो चाहे कितना भी अच्छा Mutual Fund हो, एटलीस्ट एक साल जरूर होल्ड करके चला करो। स्पेशली अगर किसी Mutual Fund पे रिटर्न आपका बन रहा है तो एक साल किसी भी Mutual Fund को जरूर होल्ड केयर करके चला करो, क्योंकि टैक्स की लाइबिलिटी काफी हद तक आपकी मिनिमाइज हो जाती है। ठीक है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म का थोड़ा सा रहता है, आप पूछना जिससे भी आप अपना आईटीआर फाइल करवाते हो। मेरे दोस्त आज जो मैंने पहले Mutual Fund की बात आपके सामने करी है, motilal Oswal mid cap की चर्चा करी है, इसके एनएवी की बात करूंगा तो एक बहुत डिसेंट सा एनएवी है इसका, केवल पैंसठ रुपए का है। रिटर्न की बात करेंगे तो 22.15% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 9 सालों का हमारे पास डेटा है। और एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो जब 22% का रिटर्न आपको मिल रहा हो तो इसका एक्सपेंस रेशियो भी काफी अच्छा है, जो कि है 0.75% का। मेरे दोस्त नेक्स्ट जो Mutual Fund मैंने इसी सीरीज में आपके लिए रखा हुआ है उसका नाम है quant flexi cap fund direct plan growth. इसके अगर एनएवी की बात करेंगे तो एक डिसेंट सा एनएवी है जो कि है सेवेंटी वन रुपीज का। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो 18.47% के आसपास का सीएजीआर इसने दिया है। ड्यूरेशन की बात करेंगे तो पिछले 10 सालों का हमारे पास डेटा है। और एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 0.58% का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज करके चल रहे हैं। वहीं अगर मैं इसके एसेट साइज की बात करूंगा तो 1448 करोड़ का इसका एसेट साइज मेरे दोस्त है। इसके साथ साथ अगर मैं कुछ और बात करूं क्वांट फ्लेक्सी कैप से रिलेटेड, मेरे दोस्त फ्लेक्सी कैप, फ्लेक्सी कैप का मतलब होता है Parag Parikh flexi cap mutual fund. क्यों मैंने ऐसा बोला?
Quant flexi cap, quant quant flexi cap की अगर मैं चर्चा करके चल रहा हूं तो यहां पर रिटर्न है साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास। वही अगर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के आप एक बार इन डेप्थ एनालिसिस मेरी प्लेलिस्ट पे जाइए, वहां पर आपको पड़ा दिखेगा। तो क्वांट एक बार पराग पारिख फ्लेक्सी कैप को आप देखेंगे तो रिटर्न वहीं उन्होंने बीस परसेंट से ऊपर का दे दिया। ये कहां गलती हो गई, ये कहां गलती हो गई आपसे कि क्या, क्या ये जो चौदह सौ अड़तालीस करोड़ रुपए पड़ा है, इन इन्वेस्टर से मैं कहना चाहूंगा कि क्या आपसे ऐसी गलतियां हुई कि आपको विचार करने की एक जरूरत है, क्योंकि सिमिलर कैटेगरी का फंड दूसरी एसेट मैनेजमेंट कंपनी अच्छा दे रही है, पर आपके पास जो फंड पड़ा हुआ है सिमिलर कैटेगरी का वो अच्छा रिटर्न नहीं दे रहा है। मैं हर बार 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 आपसे ये कहता हूं, किसी भी एक Mutual Fund को खरीदने से पहले एटलीस्ट दूसरी एसेट मैनेजमेंट कंपनी का सिमिलर फंड्स एक बार आप जरूर कंपेयर कर लिया करो। मेरे दोस्त, इसी सीरीज में जो मैंने नेक्स्ट Mutual Fund आपके लिए रखा हुआ है उसका नाम है Sundaram small cap fund direct plan growth. क्या बोला मैंने? Sundaram small cap fund direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे तो एक सौ पिचासी रुपए का है। थोड़ा सा कान खड़े कर लो क्योंकि एनएवी सौ रुपए से ऊपर का चला गया है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास का रिटर्न सीएजीआर के हिसाब से पिछले ग्यारह सालों में इस Mutual Fund ने रिटर्न इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड करके दिया है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो पॉइंट नाइन थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है और दो हजार एक सौ चौरासी करोड़ का इसका असेट साइज है। यहां पर भी मेरे दोस्त आपको एक विचार करने की जरूरत है, क्योंकि ये फंड एक स्मॉल कैप कैटेगरी का है। यही अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी में एसबीआई स्मॉल कैप के पास जाओगे, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप के पास जाओगे, टाटा स्मॉल कैप के पास जाओगे, ठीक है, डीएसपी स्मॉल कैप के पास जाओगे, इन्वेस्को इंडिया स्मॉल कैप के पास जाओगे, उन्होंने अच्छा रिटर्न डिलीवर करके दिया है। पर ऐसा क्या है Sundaram small cap fund direct plan growth पे कि भाई साहब रिटर्न प्रोवाइड करके नहीं दे रहे हैं। तो डिसीजन मेकिंग आपको करनी है, चीजें मैं आपके सामने रखता चला जा रहा हूं, फैक्ट्स विद फिगर्स मैंने आपके सामने रखा हुआ है। मेरे दोस्त, इसके साथ साथ जब मैं नेक्स्ट Mutual Fund की बात कर रहा हूं, उसका नाम मैंने रखा हुआ है, यहां पर मैंने क्या रखा है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने रखा है IDBI small cap fund direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे तो बाईस रुपए का है, तो डेफिनेटली एक डिसेंट एनएवी है इसका। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे भाई साहब 14.17% के आसपास का सीएजीआर पिछले छह सालों का हमारे पास डेटा है। और एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 1.54% के आसपास का सी एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज किया है। एक्सपेंस रेशियो कितना बोला मैंने, 1.54% का। मेरे दोस्त एक बात बताओ यार, डेढ़ परसेंट से ऊपर का एक्सपेंस रेशियो भाई जस्टिफाई करता है क्या? स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड है, रिटर्न आपको लार्ज कैप कैटेगरी का मिल रहा है। मेरे दोस्त रुकना क्यों है, रुकना क्यों है? गलतियां आपसे कहां पे हुई? यकीन मानना मेरे दोस्त, आपका दुश्मन सबसे बड़ा वही है जो इस तरीके के फंड्स आपको बता करके चला जाता है। अब बाकी चीजें आपने सोचना है, क्योंकि स्मॉल कैप कैटेगरी का मैं बताऊं, जब मैं IDBI स्मॉल कैप फंड की बात कर रहा हूं, एक बार आप इसका एसबीआई से कंपेयर करो, एक बार आप इसका निप्पॉन इंडिया से कंपेयर करो, एक बार आप इससे क्वांट से कंपेयर करो, एक बार आप इससे एक्सिस स्मॉल कैप से कंपेयर करो, एक बार आप इससे इन्वेस्को इंडिया से कंपेयर करके देखो, किसी भी फंड से अच्छा, इस फंड से अच्छा तो किसी भी स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड ने। जब भी हम स्मॉल कैप की बात करते हैं तो रिटर्न कम से कम एक्सपेक्टेशन ये रहती है कि एटलीस्ट 20 परसेंट से ऊपर का रिटर्न आपके पास आए, पर ऐसा इसने नहीं किया है। चलिए, जबकि मैं नेक्स्ट Mutual Fund की बात करके चल रहा हूं, उसका नाम है Edelweiss small cap fund direct plan growth. NAV की बात करेंगे तीस रुपए का एनएवी है, एक डिसेंट एनएवी है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो 28.90 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से पिछले चार सालों में 0.54 परसेंट के एक्सपेंस रेशियो के साथ इस फंड ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न बना करके दिया है। देखो भाई कितना सही है, उनतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न चार साल में, तीस का एनएवी, एक्सपेंस रेशियो केवल 0.54 परसेंट का चार्ज करके चल रहा है। देख रहा है विनोद, देख रहा है कि नहीं? Quant mid cap fund direct plan growth, जो मैंने नेक्स्ट Mutual Fund पकड़ा हुआ है उसका नाम है quant mid cap fund direct plan growth. अगर मैं इसके एनएवी की बात करूंगा तो एक सौ पचपन रुपए का एनएवी है, सौ रुपए से ऊपर निकल गया तो आपके कान खड़े हो जाने, हो जाने चाहिए, क्योंकि अब मुझे बाकी चीजें देखनी पड़ेंगी। एनएवी की बात करेंगे एक सौ पचपन रुपए का है। रिटर्न की बात करेंगे 16.68 परसेंट के आसपास का सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में 0.63 परसेंट के 0.63 परसेंट के एक्सपेंस रेशियो के साथ इस Mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। मिड कैप कैटेगरी में यार, मिड कैप कैटेगरी में मेरे दोस्त, मिड कैप कैटेगरी में मेरे दोस्त साढ़े सोलह परसेंट के आसपास का जो रिटर्न है वो कहीं ना कहीं कम तो है, पर फिर भी ठीक है यार, एक दो परसेंट के आसपास के लिए क्या ही आप दूसरे फंड्स को आ, आ, जाते फिरोगे, है ना, भटकते फिरोगे। नेक्स्ट जो Mutual Fund मैंने आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है DSP small cap fund direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे तो एक सौ उनतालीस रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे 21.71 परसेंट के आसपास का रिटर्न सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। ड्यूरेशन की बात करेंगे तो पिछले 10 सालों का हमारे पास डेटा है। और एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे 0.93 परसेंट के एक्सपेंस रेशियो के साथ इस Mutual Fund ने आपको रिटर्न बना करके दिया है। एक्सपेंस रेशियो एक खर्चा होता है जो फंड मैनेजर आपसे चार्ज करता है आपके फंड को मैनेज करने के लिए। मेरे दोस्त इसी सीरीज में अगर मैं इस फंड की बात करूं, DSP स्मॉल कैप फंड की बात करने की चेष्टा करूं आपके सामने, तो भाई साहब रिटर्न बीस परसेंट के ऊपर का है, दस साल दे चुका है, एक्सपेंस रेशियो एक परसेंट से कम है, एनएवी एक सौ उनतालीस है, तो ठीक है भाई, क्या दिक्कत क्या है। नेक्स्ट जो Mutual Fund मैंने आपके सामने रखा है Axis small cap fund direct plan growth, इसके एनएवी की बात करेंगे तो इक्यासी रुपए का है। रिटर्न की बात करेंगे तो 24.35 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। और मेरे दोस्त अगर मैं समय की बात करूंगा तो पिछले 10 सालों का हमारे पास डेटा चल रहा है, यानी कि इस Mutual Fund को 10 साल हो चुका है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो एक डिसेंट एक्सपेंस रेशियो है, केवल आपसे 0.55 परसेंट के आसपास का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज करेगा। जो मैंने नेक्स्ट Mutual Fund रखा है उसका नाम है quant active fund direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे तो चार सौ बयानवे रुपए का है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो 19.72 परसेंट के आसपास का सीएजीआर है, जो कि डिसेंट है। ड्यूरेशन की बात करेंगे तो पिछले 10 साल ये अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे ये भी एक डिसेंट है, जो कि है 0.58 परसेंट का।
मेरे दोस्त, जो मैंने नेक्स्ट Mutual Fund इसी सीरीज में रखा हुआ है उसका नाम है SBI Magna mid cap direct plan growth. क्या बोला मैंने, फिर से एक बार दोहराओ, SBI Magna mid cap direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे एक सौ चौरासी रुपए का है। रिटर्न की बात करेंगे तो 19.66% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में इस Mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो केवल आपसे 0.97% का एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके ये Mutual Fund चल रहा है। मेरे दोस्त, इसी सीरीज में जो मैंने नेक्स्ट Mutual Fund आपके लिए रखा है उसका नाम है Invesco India small cap fund direct plan growth. इसके एनएवी की बात करेंगे तो छब्बीस रुपए का एनएवी है। रिटर्न की बात करेंगे तो 23.05% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले, पिछले पांच सालों का हमारे पास डेटा है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे, यहां से भी एक्सपेंस रेशियो एक डिसेंट है क्योंकि रिटर्न भी आपका 22% के ऊपर इन्होंने बना करके दिया है। 0.78% का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज करेंगे। मेरे दोस्त, जो मैंने last but not the least जो आपके सामने Mutual Fund रखा हुआ है उसका नाम है SBI small cap fund direct plan growth. NAV की बात करेंगे तो एक सौ सैंतीस रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे मैक्सिमम तो 25.32% के सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स की झोली में रिटर्न डाला है। ड्यूरेशन की बात करेंगे या टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो पिछले 10 साल ये अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 0.72% के आसपास का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज करके चल रहे हैं। मेरे दोस्त, जब मैं एनएवी की बात करता हूं तो आपको एनएवी की बात ये पता होना चाहिए कि एनएवी फ्लक्चुएटिंग नेचर की होती है। जिस तरीके से स्टॉक मार्केट आपका ट्रेडिंग डेज के दिन खुलता है उसी तरीके से एनएवी क्या होता है कि हर रोज स्टॉक मार्केट के साथ साथ घटती बढ़ती रहती है। तो दो चार रुपए का एनएवी फ्लक्चुएटर, फ्लक्चुएशन होता है तो कोई डरने वाली बात है नहीं और अल्टीमेटली आप ऐसे मान के चलो कि एनएवी ऊपर चलती रहनी चाहिए। मेरे दोस्त देखिए, टोटल मैंने 12 Mutual Funds की आपके सामने चर्चा करी, वन बाय वन करके बताया। कुछ मैंने ऐसे Mutual Funds बताए जहां पर आपको विचार करने की जरूरत है, कुछ ऐसे Mutual Funds बताए जो अच्छे हैं। तो इन दोनों के बीच में आपको तालमेल, तालमेल बिठाते हुए बहुत सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए। फिर भी अगर कोई डाउट है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। मेरे दोस्त, कल फिर मैं आपके सामने मिलूंगा same time same channel but कुछ नए Mutual Funds के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।